Hi guys, I'm nishant chahar, welcome back to AlgoPrep. आज की वीडियो में हम लॉन्च कर रहे हैं अपना System Design Prep Course. इस वाले कोर्स में क्या-क्या होने वाला है, किसको एनरोल करना चाहिए, कब से क्लासेस होंगी, क्या-क्या चीज़ें हैं। ऑल्सो अर्ली बर्ड ऑफर भी है जो अभी स्टार्ट हो जाएगा, कुछ दिन के लिए वैलिड होने वाला है। एंड उसके साथ एक एक्स्ट्रा आपको फ्री एड ऑन भी मिलने वाला है। सो एंड तक देखना, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। इसमें थोड़े से इंप्रूवमेंट्स हैं लास्ट वाले Cohort से एंड कुछ और चीज़ें भी ऐड करी गई हैं। सो या पहले लाइक कर दो वीडियो को, share it with your friends. अगर तुम्हें नहीं चाहिए तो कोई ना कोई होगा जो इंटरव्यूज़ के लिए प्रेप कर रहा होगा या फिर जिसको H L D L L D समझ नहीं आता होगा, उनके लिए this is going to be really useful. So video को स्टार्ट करते हैं। If you are new to this channel, if you are new to AlgoPrep, अभी तक आपने AlgoPrep का नाम नहीं सुना था तो what it is, it's an affordable education system जहाँ पर हम आपको बहुत सारी चीज़ें सिखा रहे होंगे। एक कॉज था, अब Subhesh मेरे साथ लेके आया था, ही shared it with me and we started this. बहुत सारे कोर्सेज हैं मार्केट में, बहुत सारी चीज़ें लोग पढ़ा रहे होते हैं, बट दो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, एक industry experience plus teaching experience. कई जगह पे आपको टीचिंग एक्सपीरियंस मिल जाता है बट इंडस्ट्री एक्सपीरियंस नहीं मिलता है। कई जगह आपको इंडस्ट्री एक्सपीरियंस मिलता है बट टीचिंग एक्सपीरियंस नहीं मिलता है। यहाँ पे आपको दोनों चीज़ें मिल जाती हैं, that too at a affordable price. अब अफोर्डेबल की डेफिनेशन यार सब लोगों की अलग अलग होती है। For someone who is using an iPhone, affordable can be 20,000, 25,000. If someone who is not using an iPhone, एक 5,000 का फ़ोन यूज़ कर रहा है, affordable can be 500 rupees. So this is for someone जो महीने में एक पिज्ज़ा खाता है, उसके लिए this is going to be affordable. So ज़्यादा देरी नहीं करते हैं, अब आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ कि हम इस वाले कोर्स में होने क्या क्या वाला है। तो पहले System Design होता क्या है, जब भी आप कोई कंपनी ज्वाइन करते हो, वहाँ जाने के बाद यार आपको ना अलग अलग प्रोडक्ट्स पे काम करना पड़ता है। सो उनको डिज़ाइन करना पड़ता है। डिज़ाइन के लिए पहले एक हाई लेवल डिज़ाइन होता है, दूसरा आपका लो लेवल डिज़ाइन होता है। High level design is H L D, कि इसमें आप क्या क्या चीज़ें यूज़ करोगे, लोड बैलेंसर यूज़ करना है, हैशिंग यूज़ करनी है, कौन सा डेटाबेस यूज़ करना है, एस क्यू एल यूज़ करना है, नो एस क्यू एल यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें जो होती है ना, ये हाई लेवल डिज़ाइन में आ जाती है। तो जब आप SDE-2 होते हो, सीनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर होते हो, तो ये सारी चीज़ें बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, बिकॉज इन चीज़ों पर आपको जज किया जाता है, ये नॉलेज होनी चाहिए कि आप सिस्टम्स बिल्ड कर रहे होगे। जब आप एस डी वन होते हो या फिर एस डी वन से SDE-2 में ट्रांजिशन कर रहे होते हो, तो दूसरी चीज़ आ जाती है, that is low level design. अब लो लेवल डिज़ाइन क्या होता है, आपको क्लासेस बनानी है, आपको डिसाइड करना है कि कौन सा कोड कैसे होना चाहिए, कौन से डिज़ाइन पैटर्न्स यूज़ करने हैं, एंड ऐसी बहुत छोटी छोटी माइन्यूट डिटेल्स जो कोड करते टाइम या कोड करने से पहले हमें करनी होती हैं, वो सारी आपकी लो लेवल डिज़ाइन में आ जाती हैं। अब ये सब सुन के आपको ये चीज़ तो समझ आ गई होगी, who is this course for, right. अगर आप अभी एस डी वन बन चुके हैं, अगर आपको SDE-2 वाले पाथ पे जाना है, so this is going to be for you for sure. चाहे आप सेम कंपनी में, चाहे कंपनी स्विच करनी हो, कुछ भी करना हो, ये आपको बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। अगर आप अभी कॉलेज में हो, आपको एस डी वन बनना है, वहाँ जाके आपको अच्छा कोड करना पड़ेगा, लो लेवल डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एस डी वन से SDE-2 की जर्नी जल्दी करनी है, तो हाई लेवल डिज़ाइन भी काफ़ी ज़्यादा काम आएगा। अपने आप इनपुट्स दे पाओगे जब भी डिज़ाइन डिस्कशंस हो रहे होंगे, कोई नए प्रोडक्ट के बारे में बातें हो रही होंगी, सो उन सब के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। So basically it's for anyone and everyone, third year, fourth year, first year of work, second year of work, even people with ten years of experience जिनको अपनी नॉलेज इंक्रीज करनी है। अगर आप अभी करंटली सर्विस बेस्ड कंपनी में हो, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में जाना है, आपको ये चीज़ें सीखनी है, सो उनके लिए। अब दूसरी चीज़ आती है यार निशांत, लैंग्वेज कौन सी यूज़ कर रहे होंगे? So the language for the course जिसमें बात कर रहे होंगे will be English, because when you are in a company environment, when you are in corporate environment, mostly you have to talk in English. आपको अपने आइडियाज़ को, अपने चीज़ों को सबको इंग्लिश में ही बताना होता है। That's why it's really really important so that you can think in English and like speak in English obviously, right? So सारी क्लासेस आपकी इंग्लिश में होने वाली है। So if you are someone not from India और if you are from South India who doesn't understand Hindi properly, this is going to be the course you should definitely enroll in, because सब क्लासेस आपकी इंग्लिश में होने वाली हैं। अब इसमें ना दो पार्ट्स हैं, H L D and L L D. अब एच एल डी जो पढ़ा रहे होंगे वो होंगे हमारे Abhishek. Abhishek is currently working as an engineering manager at Google. उनको दस ईयर का एक्सपीरियंस है almost, and he has worked at Flipkart, Walmart, currently is working at Google. उनका खुद का स्टार्टअप था, उन्होंने बहुत सारे सिस्टम्स पे काम किया हुआ है, हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस है उनको कि एक्चुअली जो चीज़ों के बारे में हम बात कर रहे होते हैं ना कि क्यू कैसे होता है, जो हम क्यू की बात करते हैं, कैश की बात करते हैं, हैशिंग की बात करते हैं, उन्होंने एक्चुअली किया हुआ है। सो, बहुत सारे hands on projects, hands on assignment भी आपको मिल रहे होंगे, एंड वो एक्चुअली सीख रहे होंगे कि यार जब कंपनी में जाओगे ना, बस बस interview क्रैक करने के लिए नहीं हो रहा कि बस हाँ हाँ कुछ कुछ बोल दिया, वहाँ जाके समझ ही नहीं आ रहा करना क्या। एक्चुअली दिखाया जाएगा कि डेटाबेस में अगर आप कुछ कर रहे हो, कोई एक प्रॉपर्टी है, एसिड प्रॉपर्टी का एक्चुअल मतलब क्या होता है, आइसोलेशन एक्चुअली होती क्या है। सो, ये सारी चीज़ें हो रही होंगी। So all this part will be taught by Abhishek. Second चीज़ आ जाती है एल एल डी। एल एल डी में इस बार it will be taught by Subhesh because he is currently working at Google. He is also working at Google. He has taught at Scaler. उससे पहले he was teaching at Pepcoding. Scaler में he has taught about L L D to a lot of people. And इसके साथ DSA वगैरह उन्होंने पढ़ाया। उनको पढ़ाना बहुत अच्छा लगता है, बहुत मस्त पढ़ाता है Subhesh. सो एल एल डी वाला पूरा पार्ट Subhesh करा रहा होगा। अब हमें ये तो समझ आ गया कौन क्या चीज़ पढ़ा रहा होगा। नेक्स्ट आपके डाउट्स होंगे कि Course Curriculum में एक्चुअली क्या होने वाला है। सो, ये हमारा जो Course है दो पार्ट्स में डिवाइड होगा, H L D and L L D. पहले हम एच एल डी कर रहे होंगे, टू मंथ्स के अराउंड आपका एच एल डी हो रहा होगा, टू से टू पॉइंट फाइव मंथ्स के अराउंड, वन पॉइंट फाइव से टू मंथ्स के अराउंड आपका एल एल डी हो रहा होगा। एच एल डी में आपको पहले सिखाया जाएगा इंट्रोडक्शन बेसिक्स वगैरह, फिर आपको बिल्डिंग ब्लॉक्स सिखाए जाएंगे कि लोड बैलेंसेस क्या होते हैं, कैश क्या होता है, आपका ए पी आई गेटवेज क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें बताई जाएंगी। फिर System Design फंडामेंटल्स वगैरह सिखाए जाएंगे कि रिलायबिलिटी क्या है, अवेलेबिलिटी क्या है, कैप थ्योरम क्या होती है। देन स्केलिंग सिखाई जाएगी, सिस्टम्स को स्केल करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा डेटाबेस यूज़ करना है, आपकी हॉरिजॉन्टल स्केलिंग क्या होती है, वर्टिकल स्केलिंग क्या होती है, हमने डेफिनेशंस पढ़ी हैं बट एक्चुअली कैसे होती हैं वो सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी। एंड बहुत सारी अमेजिंग अमेजिंग प्रॉब्लम्स भी सॉल्व करवाई जाएंगी। आप इसमें सीख जाओगे कि आप अगर आपको यूट्यूब बिल्ड करना है उसका हाई लेवल डिज़ाइन कैसे होगा, अगर आपको instagram करना है, सब ना अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड हो जाती हैं। स्ट्रीमिंग सर्विस कैसे बनानी होती है, चैटिंग सर्विस कैसे बनानी होती है अगर आपको चैटिंग का बनाना है तो। इसके अलावा अगर आपको उबर जैसा कोई ऐप बनाना है तो वो कैसे बना सकते हो, and so on and so forth. अगर आपको फ्लिपकार्ट जैसा कुछ बनाना है तो वो कैसे बना सकते हो, फ्लैश सेल अगर आ रही हो तो उसको कैसे इंप्लीमेंट करोगे। एंड बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं जो टीचिंग मेथोडोलॉजी है। आपको असाइनमेंट्स मिलेंगे, असाइनमेंट्स डिस्कस होंगे, उसमें बेस्ट सॉल्यूशन बताया जाएगा। बिकॉज system design में ना कोई भी सही सॉल्यूशन नहीं होता। जो आपका इंटरव्यूअर होगा या फिर जब आप डिस्कशन कर रहे होगे, so everyone will have their opinions and nothing is wrong. There is there are always pros and cons. So आपको प्रोज एंड कॉन्स पता होने चाहिए। सो आप जब मल्टीपल लोगों के डिस्कशन सुनते हो तो इट्स रियली हेल्पफुल, आपको समझ आता है different types of opinions. So ये सारी चीज़ें हो रही होती हैं एंड काफ़ी काफ़ी बढ़िया होने वाला है, काफ़ी मज़ा आएगा। लास्ट वाले स्टूडेंट्स का काफ़ी मस्त रिस्पॉन्स था एंड एंड तक आप मानोगे नहीं, जो फर्स्ट क्लास और एंड क्लास का जो रेशियो था ना वो ऑलमोस्ट 80-90% होता है कन्वर्जन। जो लास्ट क्लास तक लोग आए थे वो 80-90% लोगों ने क्लासेस अटेंड करी थी। That is a lot. अगर आप किसी भी और एडटेक की क्लास में जाओगे ना, लास्ट में सिंगल डिजिट में परसेंटेज आ जाती है when people are like ending the course. So this was really great. Next आपका आ जाता है एलएलडी। सो एलएलडी हमारा बेसिक से स्टार्ट हो रहा होगा, आपको ऊप्स के कॉन्सेप्ट सिखाए जाएंगे, यूएमएल डायग्राम क्या होता है वो सिखाया जाएगा, उसके बाद डिज़ाइन प्रिंसिपल सिखाए जाएंगे, देन काफ़ी सारे डिज़ाइन पैटर्न्स कराए जाएंगे एंड फाइनली बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्विंग हो रही होगी जिसमें आपको अलग अलग चीज़ें डिज़ाइन कराई जाएंगी। ठीक है, आपको बुक माई शो, लिंक्डइन, आपको यूआरएल शॉर्टनर, ऐसे छोटे छोटे बहुत सारे बहुत सारे प्रॉब्लम्स कराए जाएंगे एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो आप सीख रहे होगे प्रॉब्लम सॉल्विंग करके अपने साथ, अपने पीयर से और अपने इंस्ट्रक्टर से। और when is the course going to start? So introductory class आपकी फोर्थ मार्च पे होगी। आपका जो फर्स्ट क्लास एक्चुअल पढ़ाई वाली होगी वो सिक्स्थ मार्च से स्टार्ट होने वाली है। ठीक है, क्लासेस कब कब होंगी? मंडे, वेंसडे, फ्राइडे होने वाले हैं। किस टाइम पे होंगी? अभी क्लासेस 8 टू 10 PM होंगी। थोड़ा बहुत सब्जेक्ट टू चेंज होता है, अगर Abhishek की अवेलेबिलिटी पे, subhesh की अवेलेबिलिटी पे आधा घंटा ऊपर नीचे। Mostly it's fixed 8 to 10 PM। सारी क्लासेस लाइव होने वाली है। It's properly a cohort. आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हो, डाउट्स पूछ सकते हो। डाउट सॉल्विंग कैसे होगी? It's full live. So class के बाद अपने डाउट पूछ सकते हो, अगली क्लास के स्टार्टिंग में आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो। कहीं पे भी आपको कुछ आ रहा है तो माइक ऑन किया, डाउट पूछ लिया। दूसरी, अगर आप क्लास नहीं अटेंड कर पा रहे हो तो रिकॉर्डिंग्स आपको अवेलेबल हो जाएंगी। रिकॉर्डिंग्स नेक्स्ट डे मॉर्निंग तक ही आपको अवेलेबल हो जाते हैं। आप आराम से जाके रिकॉर्डिंग्स को वॉच कर सकते हो ताकि आप नेक्स्ट क्लास के लिए रेडी हो जाओ। बिल्कुल लैंग्वेज इंडिपेंडेंट होने वाला है, इंग्लिश में होने वाला है। इसके साथ साथ जो कोर्स की वैलिडिटी है वो टू ईयर्स की होने वाली है। बाकी सारे जो कॉमन आपके एफएक्यूज होंगे वो हमने वेबसाइट पर डाल रखे हैं, आप एफएक्यूज वगैरह चेक कर सकते हैं। कुछ और क्वेश्चन अगर आपका फिर भी रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। बाकी हमारे लास्ट system design बैच में से काफ़ी प्लेसमेंट्स वगैरह भी आने लग गए हैं।
एक some one of the student got a hundred percent hike on their previous compensation and हम मीटअप वगैरह में मिले थे, then she told us and we are we are super super happy. So ऐसे अभी और भी धीरे धीरे आएंगे, people are switching from service to product. अब आ जाते हैं प्राइसिंग के बारे में। Pricing for this course is going to be eight triple nine. ये कोर्स आपको एट ट्रिपल नाइन में मिल रहा होगा। अभी करंटली अर्ली बर्ड ऑफर चल रहा है, you will get a discount and the price is going to be seven triple nine. ठीक है, सेवन ट्रिपल नाइन में आपको H L D L L D दोनों लाइव मिल रहे हैं। क्लासेस चार महीने तक आपकी होने वाली हैं। आपको Google के सॉफ्टवेयर इंजीनियर और Engineering Manager पढ़ा रहे हैं। सो Engineering Manager अपना टाइम अगर निकाल रहे हैं, सो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अब Abhishek को ऑनबोर्ड करना वॉज डिफिकल्ट, फर्स्ट बैच में तो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट था, अब तो he was very happy with the results, with the students appreciation and उनको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। उनको एल एल डी में इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आता था, but Subhesh likes teaching more, L L D भी उनको ज़्यादा अच्छे से आता, तो हमने सोचा कि डिवाइड कर लेते हैं। So Abhishek is going to give his full hundred percent attention to H L D and इसके साथ साथ आपको पुराने बैच की रिकॉर्डिंग्स भी मिल जाएंगी। स्टार्टिंग में मैंने बोला था एक ऑफर है फॉर अर्ली बर्ड पीपल जो अभी इसमें एनरोल कर लेते हैं। You will also get D S A prep lite. आपको D S A prep lite free में मिल जाएगा। आप DSA भी अपनी साथ में प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे आपको पूरा बेसिक से जावा में एडवांस तक सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं, साथ में वहाँ पे ऊप्स मिल जाता है, सबकी रिकॉर्डिंग्स मिल रही होंगी, so you can watch it at your own pace. अभी currently on the website it's for eight one eight double nine, so उन्नीस सौ का होता है। It's totally free for you, you can go enroll in the early bird. Early bird is only till tenth of February. Tenth of February के बाद अर्ली बर्ड खत्म हो जाएगा, आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट नहीं मिल रहा होगा। इसके साथ साथ एक्स्ट्रा डिस्काउंट के अलावा आपको जो ये DSA prep lite वाला ऑप्शन है वो भी नहीं मिल रहा होगा। तो जल्दी से जाके एनरोल कर लो, आपको DSA में मिल रहा होगा, आराम से पढ़ सकते हो। बाकी DSA की डिटेल्स चाहिए तो हमने लॉन्च वीडियो डाली हुई है, आई बटन में आ रही होगी, उसकी डिटेल्स चेक कर सकते हो कि एग्जैक्टली लाइट में क्या क्या चीज़ें मिल रही होती हैं आपको। पिछले बैच की रिकॉर्डिंग्स भी आपको मिल रही होंगी, सब कुछ लाइव होने वाला है। So yeah this was it and I am really excited for this one. First batch काफ़ी मस्त था, सेकेंड बैच और ज़्यादा मस्त होने वाला है एंड चीज़ें काफ़ी इंप्रूव हो रही हैं साथ साथ। So do enroll in it. बाकी कमेंट सेक्शन में आपको पुराने स्टूडेंट्स के, AlgoPrep स्टूडेंट्स के रिव्यूज़ वगैरह मिल ही जाएंगे, टेंशन लेने की बात नहीं है। Thank you so much for watching this video. I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, कोर्स लॉन्च पसंद आया होगा। सारी डिटेल्स वेबसाइट पे एंड डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके चेकआउट कर लो एंड जल्दी से एनरोल कर दो। I will see you in the first class.